दोस्तों देश्टों नॉलिज चैनल आपका स्वागत है मायने में जमेत आज लेकर आए प्रेक्टिस एडम 3 आज ये तो डिस्क्स करते हैं कुश्चिन नमर बन कुश्चिन नमर बन में दिया है साइन उसके ठीटा एकल टू बन अपन फॉर तो क्या पूंचा हमें ब्यापक स्वागति की साइन आज़ी यहां से साइय वरावा सinely साइनुसके अल्फा तो यह होता है ठीटा बरावारल समीक में देक्टव unfa स्भा क्मिश करता के की बैलु क्या होगी देखिए दोस्तों के की वैलु क्या होगी समय के पर टूदी आयर्य रूट-1 रूट-1 इस इस धाया कर दो k equal to minus 1 यहां से देखें आप अगर इस नम्मर को हम चिपा लें तो यह क्या series सेम आती है इसको हमने क्या मान रख्या है k, k मान रख्या है इसके अकॉर्ण हमारा क्या हो जाएगा 1 minus k दोनों तरब इसका कर देंगे तो क्या हो जाएगा k square equal to 1 minus k इधर लेके आएगे तो क्या बनेगा k square plus k minus 1 equal to 0 यह आ गया थो इसमें आपको यहां पर minus 1 था तो यह minus 1 होगा, यह दोनों कैसे हो जाएगे plus 1 होगे, इसके लिए हमारे solution होते है, x square plus x plus k 1, 0 दिया हो तो इसके जो मूल निकल के आते हैं वो omega square होते हैं यहां रखना दोस्तों ही हमेशा के लिए जब ऐसी condition दिया होते है तो उसके मूल के आते है omega, omega square तो option कौन सा हमारा दिया हुआ है second, इसका according option कौन सा हो गया third सा ही हो गया, question number 3 की बात करते हैं 3 में क्या दिया हुआ है 3 question दिया हुआ d over dx 10 inverse 10 inverse x minus 10 inverse y जब plus लगा होता तो formula क्या होता है 10 inverse x minus y upon 1 plus xy ओके इसी का according के देखेंगे तो यहां पर क्या है, a और x a minus x, 1 plus x तो यह क्या बन जागा आपका 10 inverse a minus 10 inverse x इसका हमें क्या करना है इस चीज़ का हमें करना है इस वाले question के according देखो तो यह हो गया हमारा question यह क्या हो गया 0 हो गया और इसका करेंगे तो क्या है minus 1 upon 1 plus x तो option कौन सा दिया हमें इसका according second दिया तो answer कौन सा हो गया 20 ही हो गया question number 4 को देखते है question number 4 में दिया याद fx बराबर integration से question दिया गया क्या लिखा हुआ है यह देख fx बराबर आपका दिया हुआ है fx equal limit लगी है 0 से x tq प्लस e की परवटी dt तो find d over dx क्या होगा तो हमें पता आईए क्या दिया हुआ है function है और function क्या हो रहा है दोस्तो differential हो रहा है और इस जो function दिया है यहाँ पे क्या दिया है integration के पराब़ दिया है तो हम इसको लिखेंगा अगर इसमें यह replace करते है तो यह हो जाएगा d over dx और यहाँ पे क्या जाएगा 0 से x और जहाँ t है वहाँ पे function क्या जाएगा x तो यह हो जाएगा x e power sorry x e power 3 और 1 e power x dx जब भी integration और differential साथ में आए तो क्या बचता है function बचता है अभी आपका यहाँ पर क्या लिखाता अभी था t और यह क्या दिया था 1 e power t limit क्या लगिए 0 से x differential और integration साथ में हो रहा है तो आपका क्या बचेगा function function क्या दिया हमें यह तो आपका बचेगा x e power t और e की power t यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका 0 से x ओके sorry यहाँ पर दिया है t की power 3 दिया है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका t की power 3 जब इसमें आप limit फिर replace करेंगे तो यहाँ हो जाएगा x e power 3 और e की power x तो इसके according option देखेंगे तो कौन सा match कर रहा है first match कर रहा है second square दिया है third में आपका x q plus 3 x square into e x दिया है तो option कौन सा match कर गया first दियार रखेंगे जब भी question दिया है जिसमें आपका integration differential साथ साथ हो रहा है उस question में क्या बच्टा है function बच्टा है इसके according अगर देखते हैं इसे तो हो जाएगा 2 x plus 3 x plus 1 2 x plus कितना हो गया 16 यह हो गया 5 x plus 1 माइनस करेंगे दर तो 3 x बढ़ा हो कितना हो गया 15 तो x बढ़ा हो कितना आगया 5 इसे तो हम option से भी देख सकते हैं अगर यह option दिये हुए है और direct list में लगाएं और यह condition follow कर जाएं जैसे option हमारा क्या निकला 5 इसको अगर हम इस option replace करते हैं क्या हमारे point दिये थे 2 x x plus 8 और कॉमा 3 x plus 1 5 को replace करेंगे तो यहां 13 हो जाएंगे यहां 6 हो जाएंगे और यहां कितने होंगे 15 और 16 इन दोनों का क्या होता है यह दोनों हमारे किसमें आते हैं 2b इकल होता है a plus b तो यहां पर हो जाए 26 बड़ाबर 26 तुमारा option ऐसे भी कौन सा सही जा रहा था c तो इसके according option कौन सा हो गया c सही हो गया question number करते हैं 6 की बाद 6 हमारा question है वो किसका हो है वो साड़क से लिए गया है साड़क में हमसे पूचा है कहीं जो साड़क दिया गया है उसका value क्या निकल के आएगा तो देखते हैं साड़क में क्या हैगा आपका साड़क दिया हुआ है जिसमें हम देखते हैं kolumbage 41, 79, 29 1, 75, 59, 3 के बराबर मान क्या होगा तो दोस्तों देखो यहां पर आपका यह C1 है यह C2 है और यह C3 है आप लोग जानते हैं कि साड़क के अंदर यह कंडिशन होती है जब भी दो कॉलम या दो हमारे रो सेम आ जाते हैं कैसे आ जाते हैं सेम आ जाते हैं तो उस कंडिशन में हमारा जो म शाबस लिए भड़ता है वो कैसा होता है किसी भी 6 होता है कि यहाँ कर देएं साडिक 3 में 8 से मल्टिविल कर दें और प्लस क्या कर लें साडिक को सी 2 को आपका दिया है कॉलम सी 3 दिया उसमें से मल्टिविल करने के बाद हम सी 2 को एड कर लें तो देखो क्या बनेगा एट आप जा 40 प्लस 1 एकोन से चैजा पूंटिंटीटी टूंटिफ़ ट्वन्टी फॉंट्य फॉंटिफॉर और फाय टूंटिटी नय तो यह क्या बन जाएगा आपका कॉलम सेम्ट में है तो देखेंगे यह जो है सबसे पहले हमें से solve करेंगे solve करेंगे तो नीचे क्या है 1-I है हमें नीचे से I खतम करना तो चंज्विट लेंगे 1-I 1-I multiple करेंगे तो उपर 1-I और यहां पर करेंगे तो मानस के 2 आई उसका सॉरी प्लस के 2 इसका है और यह कितने हो जाएंगे I कि वैलू कितनी होती मानस वान मानस मानस फ्रस्फ टू हों गए 2 तो वन आपका यह दिया हुआ था हम यहां इस देखेंगे इसका मैंनस सब्राइबंग मैंनस तो मैंश इफैर यह मैंनस बन और यहाँजाँ आपका 20% बना- बना- 2 और 3i y 2 तो देखो यह दिया है आपका जब quadrant दिया हो जिसमें क्या दिया है minus a, plus b. minus a क्या आ रहा है और क्या रहा है? प्लस b. तो यह किस quadrant में होते हैं? यह quadrant में होते हैं जब आपका यह real part है गो minus है और complex part कैसा है? जो imaginary part है वो आपका कैसा है? positive है. तो ऐसे में हमारी इस्तिधी क्या होगी वो इस्तिधी हमारी second quadrant को represent करेगी minus a, b किसमे होता है second quadrant में तो आपका answer हो जाएगा जुती पार्ट ओके option कौन सा इसका सही हो गया b आँगे question दिया गया है वो हमारा matrix से और matrix से हमसे पूछा है कि एक question है याद आप भी हो साइन टीटा जीरो साइन टीटा कोस टीटा जीरो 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 बन विद्करमड़ी आप भी है तो ठीटा का मान बताओ जब आपके condition होती है non singular matrix होती है तो इसके लिए अगर हमारा matrix ए दिया ए नाम है तो इसके लिए यहाँ पर हम देखेंगे जब इससे सॉल करेंगे इसके अकॉर्डिंग सॉल कर लो सभी जीरो है तो यह आजाएगा हमारा देखेंगे इसनी चाहिए जीरो चाइगा कोंनका इसा वेले यहां पर तो कितना हो जाएगा यह जाएगा तो आंसर कुन सा हमारा सही है इसका भी सही है ठीक है ना कुछिछिन मेर हम करते हैं नाइन की बात नाइन कुछिन है वो हमारा किस से लिए लिए लोग से लिए लॉग में लिखा हुआ है लॉग एट बेस एट पावर बनवाई 6 तो बताईए वहलू M की क्या होगी जब आपका power sorry जब आपका base same होता है इस तरीके से लिखा होता है तो क्या होता है log a की power m plus log a की power n इसके according देखेंगे इनको हमने क्या से लिख दिया इस तरीके से ऐसे ही से लिखेंगे तो क्या बनेगा यह बन जाएगा log 8 की power m into 1 upon 6 equal to कितना हो जाएगा 2 by 3 8 जो आपका होता है यहां से इसे अटाएंगे तो कहां जाएगा इसके base में m upon 6 बरावर हो जाएगा 8 की power 2 by 3 2 को हम क्या लिख सकते हैं 2 की बावर 3 और 2 by 3 3 से 3 कट गया m upon क्या है 6 है m upon 6 equal कितना हो जाएगा आपका 4 जब multiple करेंगे तो m की value कितनी हो गई 24 अब देखते हैं option कौन सा सही है पहले m 4 है 18 है 12 है और d में हमें क्या दिया है 24 तो option हमारे इसका क्या हो जाएगा 24 हो जाएगा question number करते है 10 की बाद 10 की में क्या पूंचा हमसे दो पांसे हैं और दोनों पांसों फैंगने पर पांसे फैं 4 5 6 7 8 9 10 11 और 12 इस तरी की series बना लेते हैं यह क्या हो गए आपके योग आने की प्राक्ता है और इसमें कितने फलक बनेंगे बो देखो यहां से start होगा 1 2 3 4 5 4 3 2 और यह कितना हो जाए बन हमें क्या पूंचा 3 3 के कितने बनना है sorry 3 के कितने बनना है 2 2 हो गए यहां जब भी लगा हो दियां रखेंगे यहां बाट होता है तो हमें यहां पर क्या करना होता है अगर यही और होता इंग्लिज में लिखा होता है to करते तो 2 और 5 कितना हो जाएगा 5 कितना हो गया 4 पिलस यह लगा 11 का कितना हो जाएगा 2 अपॉन में 25 नीचे क्या होगा पी बराबर फॉर्मूला होता है आपका एनी अपॉन एनेस क्या होता एनी अपॉन एनेस तो जो सेप्रेबल स्पेस हैं टोटल स्पेस कितने हैं 36 हैं एनी कितने आया आपके यह निकल के यह हो जाएंगे 36 आंसर हो जाएगा 2 और 4 6 6 और 2 8 8 अपॉन 36 इसे ब्रेक करेंगे तो 2 अपॉन 9 ओप्सन देखते हैं कौन सा सही है ओप्सन नमर 11 जो दिया गया है वह हमारा इंट्रिगेशन से क्या लिखा एक होग हमने आपको उता है कि यह की पावर जब भी हमारा लॉग दिया होता है क्या दिया था लॉग इस को यहीं से हम देखेंगे अगर इसको हम एक से जो रिप्लेश यहां पर कर दें यह वाला जो दिया ह यहां से क्या हो जाएगा यह से लोग मैंट कि दा ना कि का ऐए आपको पता है जब बीमारा होता है क्या होता है व्सकी आमने लोगा है तो चनी मेरे जब हम इंटरिकाद तो हमने पता सरी दिए यह intersection B बड़ावर B दिया है तो हमें यह पता हो ना चाहिए का जो भी जैसे A suppose element A1,2 और B के अंदर element A1,2,3 तो हमारा जब intersection निकालेंगे तो इसमें क्योंसा पार्ट मिलेगा क्योंसा पार्ट मिलेगा A part मिलेगा क्योंकि A वाले element में कैसे element कम element इसी के आप जब करते हैं A union B या intersection B तो यहां पर निकालेंगे तो पार्ट भी आ रहा है तो इसका मतलब बी पार्ट होगा कैसा होगा चोटा होगा तो आंसर आपका हो जाए यहांसे इसके क्या बताने में मूल बताने जब मूल बताने तो आपको पता है कि ऐसे कुश्चन हम अगर मूल बताएंगे हम तो इनको हम कैसे solve पर पाएंगे कुश्चन हम आपका थोड़ा सा ब्रॉड है तो इसके लिए हम क्या कर लेते हैं एक सिंपल ही इसके मूल अलफा प्लस बीटा निकालेंगे तो मैनस बना गया अलफा इन्टू बीटा निकालेंगे तो इसका मतलब इन्टू जोडएंगे तक मैनस बना आए गा और मूल बना आ और कलेंगे तो व्र ठीखर दरे समय प्रष्ट में क्या होगा और थी यो क्या होगा प्रोडि करेंगे आप थो स्वेयर तो क्या बन जाएगा अपका अब M-1 होगा और P-2 करेंगी P-Q तो आपका क्या होगा मैनस 1 होगा और एक option में क्या दिया है बन दिया है तो यह हो गया बन को मा बन तो यह भी क्या हो सब गया गया धट की R – P, R – P करेंगे तो क्या बनेगा हमारा? 2 आएगा, कितना आएगा? 2 और P – Q, P – Q कितना आ रहा है? -1, कितना आ जाएगा यह? -1, यह आगए आपका – 2 और एक मूल पहले सिदी आए 1 तो इसके उफिर्टरन हमारे से मैच कर रहे हैं तो यह option कौन सा हो गया इसका c हो गया question number करते है 14 गी वार 14 question आवारा लिमेट्री से सॉरी टिग्नोमेट्री से उसमें क्या लिखा है san theta plus cosec theta बराबत 3 तो san q theta plus cosec q theta का मान क्या होगा तो आपको पता है कि a q plus a plus b का all q होता है वो क्या होता है a q plus b q plus 3ab bracket में a plus b इसका according देख लेते हैं अगरे मैं इसका all q कर दें क्या कर दें all q करेंगे यहाan sin और cosec आपके a plus b गर रहे हो तो इसका कितना हो जाएगा यह 3 q हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा यहापर यह हो जाएगा आपका sin q theta plus cosec q theta plus 3ab sin theta cos theta और bracket में कितना आएगा sin theta plus cosec theta ओके आप देखो यह क्या है यह तो हमें निकालना यह है और यहापस में कट जाएगे यह आपास में कट जाएंगे और इसकी वैलू कितनी थी इसकी वैलू हमें दी है 3 तो यहाँ पर हो जागा 3 का कि कुतना 27 हो गया यह हमें निकालना है यह क्या निकालना है यह से माल लो x और यह कितना हो जागा 3 इसकी वैलू कितनी दी है question में 3 दी हुई है multiple 3 तो यह कितना हो इहां तो इहां से यहां गया सब्सक्राइब देखिए अगला कुश्चिन है उसमें क्या दिया तेखो बोबल सब्सक्राइब सकते हैं जब B से start हो और S से क्या हो समाप्तों तो देखो आप जब वबल सब्दें सब्दूना रही हो तो इसमें क्या होगा आपका नहीं करते हैं इनके बाद जो बचे हुए नमर कितने हैं यह बचे हुए कितने आपके नमर हैं 4 O W E और L कितने हैं 4 इन्हें हम फैक्टोरियल 4 प्रिकास से रख सकते हैं तो आंसर कितना हो जाएगा 24 तो आंसर इसका हो गया हमारा C सही कौन सही हो गया C क्वे नमर देखो वमारा दिया है 16 जो एक लिमिट का कुश्चन है लिमिट में लिखा हुआ है और नीचे शीरीज किया है आपका सेम पैरन यहसे क्वेस् sj classroom क्या करते हैं जो अमारा इन्फाइन दिया हो और तक सीरीज चल रही हो ठीक है ना सीरीज कहा तक चल रही हो एंटरम तक तो ऐसे कुश्चनों में जो लाश्ट में दिया आपका एंस्केर अपॉन एंक्यू प्लस बन अंसर आ रहा है तो इसका जो पावर होगा इसका पावर और इसका पावर इनका क्या लेते हैं डिफ्रेंस निकाल लेंगे तो क्या आ जाएगा बन और डिफ्रेंस में माइनस प्लस का नहीं देखते के वर डिफ्रेंस देखते तो बन हो गया और नीचे पावर कितनी है तो इसका अंसर हो जाएगा बन भाई 3 ऊपर करते हैं अंस में करते हैं जो अंस होता है आपका जो आपका दिया और यह नीचे दिया है हर, तो हर में तो maximum power आती है और उपर जो आता है वो क्या आता है? difference आता है, इन चीजों का क्या होता है? difference आता है, तो 3 2, 3 में से 2 जाएं कितना होचेगा? 1, तो 1 upon 3, तो इसका answer हो जाएगा आपका 1 upon 3, ओके? question number 17, 17 में लिखा है, matrix दियो है और क्या पूचा है? quality पूची गई है, यह लिखा है, x, y, z, एक आपका हो गया, तो इसका order कितना हो जाएगा? इसमें आपके कितनी रोएं, एक column कितने हैं? 3, इसमें देखो 3, 3 की matrix है, और यह कितनी वाई है? 3, 1 की, तो सबसे पहले matrix का क्या पताना है? quality पतानी है, सब multiple में, तो सबसे पहले देखो 3 और यह मिल रहे हैं, तो जो हमारा आएगा, निकल के वो matrix का आएगा, 1, 3 आएगा, तो यह option कौन सा है? पहले हम दिया 1,2, दूसरे हम 2,1 और तीसरे में दिया हुआ था हमें 1,1 और 4 दिया है 1,3 तो answer हो जाएगा हमारा 1,1 जब ऐसे हमें हमें quote ही निकालनी जाती है, तो पहले के हम देखते है order, दूसरे का देखते हैं तीसरे का, हमारे बीच वाले match करने चा question है हमारा वो कहां से लिए गया? 18 question, एक series दी हुए है, वो किसकी है हमारी? आपकी series जो दी हुए है, वो complex number से rated series, summation लिखा हुआ है, summation n बरावर 1 से 6 तक, i की पावर 2n का मार क्या हुआ? देखो जब बन replace करेंगे, i n की तो i square, 2 करेंगे तो i की पावर 4, 3 करेंगा i की पावर 12, क्योंको हमें कहां तक चलना? 6 तक चलना है, sum है, तो देखो i square की value कितनी होती है, minus 1, i की पावर 4 की कितनी होती है, 1, तो यह series हमारी सभी क्या हो जाएगी? कटती चली जाएगी, और इसका answer हमारा क्या जाएगा? 0 हो जाएगा, ठीक है न? तो इस option में हमारा कुंसा दिया? फाइगा, फाइगा, इसका हमारा answer क्या हो जाएगा? 0 हो गया, question में 19, 19 question में हमें क्या पूचा गया है? हमसे पूचा गया है, कि इसके दौरा कटे गए अच्छ के, x, h और by h के अंत्य खंड क्या होंगी? 5x मेरा 7 equal to 6y के दौरा, x, h और by h से कटे अंत्य खंड क्रम से क्या होंगे, तो देखो, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, आपका इस तरीके से लिखा हो, y बरावर, x ब्लस y, और कोई भी आपका element दिया हो, या ऐसे देखने, x ब्लस y बरावर, हमें दिया है 1, ठीक है न? या x upon a, y upon b बरावर, हमें दिया है 1, तो यह हो गया, x अच्छ equal to 1, तो यहां से देखें, तो x की value आएगी, वो 7y 5 आएगी, और जो आपकी y की value आएगी, वो 7y 6 आएगी, ओके, यह तो बन चली रहा, तो यह value किसी की हो गई, आपकी x की x का मतलब, x का अंतरखन कितना हो गया, 7y 5, और जो b यह वो कैसा है, माइनस का है, जब यहां प्ल प्रमाई 6 दिया, इस वजए से यह दोनों कैसे हैं, गलत हैं, ओके, question number 20 को देखें, 20 में क्या है, हमें differential दिया हुआ है, x square plus 5, और f 0 बराव कितना दिया है, minus 1, और हमें function पूंचा गया है, तो क्या करेंगे, और नीचे सभी क्या है, कोई ने कोई function रहा होगा, option में दिया है और इसका देखें, तो क्या बनना है, 3x square upon 3 plus 5, इसका देखो क्या बनना है, 3x square plus 3 plus 5, तो देखेंगे, पहले हमारा differential match कौन सा कर रहा है, तो differential में देखो, x square plus 5 आ रहा है, x square क्या रहा है, 5, तो यह तो match कर नहीं दो, यहाँ पर 3 दिया है, तो यह भी गलत, यह ऐसे गलत हो ग में, x square plus 5, अब इसके बाद देखना है, हमारा option कौन सा सही है, दोनों में differential कैसे आ रहा है, सेम आ रहा है, तो देखो, हमें क्या यह condition ही गोर दी है, कि 0 रखने पर answer क्या आना चाहिए, minus 1, तो इन दोनों में, यह जो दोनों अगर मेरे function है, तो इस पर रखने पर value minus 1 कौन सी दे रहा है, तो देखो, यहां पर रखेंगे, तो 0 हो जाएगा, यह भी 0 क्या होचेगा, minus 1, इसमें value क्या होचेगी, 0 रखने पर, इसकी value क्या होचेगी, 0 plus 0 minus 1, तो यहां से आ गया हमारा minus 1, जबकि यह क्या दे रहा, यह दे रहा हमारा plus 1, देखो, यह क्या होचेगा, 0 plus 0 प्लस बन तो यहां से हो जाएगा प्लस बन ओके तो हमारा option इसका according हो जाएगा सही सी इसका answer क्या हो गया 20 का सी सही हो गया तो दोस्तों बहुत अच्छे हमारे question है comment box में comment करिए हमारा video कैसा लगा और हमें अपने motivation से promote करते रही है